नमस्कार, मैं dushyant singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। यूपीपीसीएस प्री के लिए polity और constitution की रिवीजन सीरीज हम कर रहे हैं। मैंने आपको पहले ही बताया है, मैक्सिमम आठ दिन का टाइम हम लेंगे। आठ दिन के अंदर अंदर यूपीपीसीएस प्री में polity और constitution वाले सेक्शन से जो कुछ भी पूछा जाता है वो मैं सब यहां से आपको डिलीवर कर दूंगा। और यकीन मानिए, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अगर आपने polity और constitution को बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है और अगर आप सिर्फ ये सीरीज लगाते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन आपको प्री में यहां से मिलेंगे। ये चीज़ आपको तभी पता चलेगी जब आप एग्जाम हॉल में बैठे होंगे। दो क्लासेस आप पहले कर चुके हैं, आज शाम तक आपको तीन क्लासेस और मिलेंगी। और आज की जो पहली क्लास है वो आप देख रहे हैं भारतीय संविधान की विशेषताएं, इनको देख लेते हैं। मैं आपको यहां से ये भी बताता चलूंगा कि कहां कहां से किस किस तरीके से क्वेश्चन जो है पहले पूछे गए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। संविधान की प्रकृति के बारे में कहते हैं। देखिए, अलग अलग देश का अलग अलग constitution होता है और उसका नेचर भी अलग अलग होता है। हर देश के संविधान की प्रकृति अलग अलग होती है। कुछ देशों का संविधान जो है वो कठोर है, कुछ देशों का संविधान थोड़ा सा लचीला है, कुछ देशों का संविधान जो है वो मिक्स्ड है, मिश्रित है। तो तीनों के कुछ उदाहरण देख लेते हैं। जैसे कठोर संविधान का अगर उदाहरण देखा जाए तो अमेरिका और स्विट्जरलैंड का जो संविधान है वो कठोर उसकी प्रकृति मानी जाती है, कठोर संविधान यहाँ का माना जाता है। लचीले संविधान की या नरम संविधान की बात करें तो वो ब्रिटेन का संविधान है। और अगर बात करें विश्व का सबसे बड़ा और मिश्रित या मिक्स्ड जो constitution है वो है भारत का संविधान। अब कठोर संविधान क्या होता है, मिश्रित संविधान क्या होता है, इनको जरा देख लेते हैं। कठोर संविधान को अनम्य संविधान भी कहते हैं, यानी एक ऐसा constitution जिनमें अगर हमें किसी भी चीज में अमेंडमेंट करना है, संशोधन करना है, तो उसका जो प्रोसेस रहता है, प्रक्रिया रहती है, वो सरल न होकर कैसी हो, कठिन हो, जटिल हो। किसी भी चीज में संशोधन हमको करना है तो उसके लिए हमें बहुत ही एक कह सकते हैं हार्ड प्रोसेस से गुजरना पड़े, तो वो कठोर संविधान माना जाता है। विश्व का सबसे कठोर संविधान है अमेरिका का। लचीला या नम्य संविधान क्या होता है? एक ऐसा संविधान जिसमें हमें किसी भी विधि में या किसी भी नियम में कोई परिवर्तन करना है, कोई संशोधन करना है, कोई अमेंडमेंट करना है, तो उसका प्रोसेस बड़ा सरल हो, बड़ी आसानी से किसी भी चीज़ में संशोधन किया जा सके, वो संविधान लचीले संविधान की कैटेगरी में आता है। और विश्व का सबसे लचीला संविधान जो है वो ब्रिटेन का है। बात करते हैं मिश्रित संविधान की। एक ऐसा संविधान जिसमें संशोधन करने की प्रक्रिया कहीं पर तो जटिल दे रखी है, कहीं पर सरल दे रखी है, मतलब कुछ चीजें ऐसी हैं जहां पर आसानी से संशोधन किया जा सकता है, कुछ चीजें ऐसी हैं जहां पर संशोधन करने के लिए हमें एक बड़े प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। वो संविधान होता है मिश्रित संविधान, जो कि है भारत का। भारत का अगर उदाहरण लें संशोधन की प्रक्रिया में, तो जो विकास से जुड़ी हुई चीजें होती हैं, डेवलपमेंट से जुड़ी हुई चीजें होती हैं, वहाँ पर भारत का संविधान थोड़ा सा लचीलापन प्रदर्शित करता है। मतलब अगर कोई चीज में संशोधन करना है और वो चीज किससे जुड़ी हुई है, नागरिकों के विकास से जुड़ी हुई है, देश के विकास से जुड़ी हुई है, तो उन चीजों में संशोधन बड़ी आसानी से किया जा सकता है। लेकिन अगर बात जब आती है भारत की संघीय एकता की, अखंडता की, तो वहाँ पर संशोधन करने के लिए बहुत ज़्यादा कठोर नियम जो है भारतीय संविधान में बनाए गए हैं। ठीक है, संविधान की संरचना को देखते हैं। संविधान की संरचना को देखें तो कुछ संविधान लिखित होते हैं, कुछ संविधान अलिखित होते हैं या मौखिक होते हैं। जैसे लिखित संविधानों में अगर हम बात करें तो अमेरिका का और भारत का संविधान जो है एक लिखित संविधान है। और इस तरीके से भी एक प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि विश्व का सबसे पहला लिखित संविधान किस देश का है, तो वो अमेरिका का है। ठीक है, और भारत का भी जो संविधान है विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान की कैटेगरी में आता है। मौखिक संविधान जो है वो ब्रिटेन का। एक बहुत ही रोचक तथ्य है, ये आपको याद रखना है यहाँ से कि जो ब्रिटेन का संविधान है वो लिखित नहीं है, ठीक है, मौखिक संविधान है ब्रिटेन का। भारतीय संविधान की विशेषताएं, जैसे हमने अभी टर्म देखा था लिखित संविधान, ठीक है, तो लिखित संविधान क्या होता है? वह संविधान जिसे लिखने के लिए किसी निश्चित संविधान सभा का गठन किया गया हो। आपको पता है हमारे देश का जब संविधान लिखा गया था तो उसके लिए एक संविधान सभा की स्थापना की गई थी। उसी तरीके से अमेरिका के संविधान को लिखने के लिए भी एक असेंबली की स्थापना करी गई थी। तो लिखित संविधान वह संविधान होता है जिसे लिखने के लिए किसी निश्चित संविधान सभा का गठन किया गया हो, जैसे अमेरिका का संविधान और भारत का संविधान। दूसरी विशेषता है कि लोकप्रिय प्रभुसत्ता पर आधारित संविधान। हमारा जो संविधान है वो लोकप्रिय प्रभुसत्ता पर आधारित है। जैसे हमारे देश की संविधान की जो प्रस्तावना ही स्टार्ट होती है तो वो कहाँ से स्टार्ट होती है? हम भारत के लोग। और लास्ट वाली लाइन को देखिए, इसको आत्मार्पित करते हैं, स्वीकृत करते हैं, ठीक है। तो भारत का संविधान जो है एक तरह से यह बताता है, यानी भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो ये बताती है कि हमारे देश के संविधान का निर्माण जो है जनता ने किया है, भारतीय जनता को वो समर्पित है, ठीक है। तो भारत का संविधान जो है भारतीय जनता द्वारा निर्मित है और इस संविधान द्वारा जो अंतिम शक्ति है, जो सबसे ज्यादा पावर है, वो किसको दी गई है? भारतीय जनता को दी गई है। आपको ये कैसे पता चलेगा कि सबसे ज्यादा पावर भारतीय जनता को दी गई है? देखिए, जनता को जो सबसे बड़ी पावर होती है वो होती है उसकी मत देने की शक्ति, मताधिकार की शक्ति। यानी भारत का जो भी मुखिया होता है, राष्ट्राध्यक्ष चुना जाता है, वो अपने आप नहीं होता, आनुवंशिक नहीं होता। राजतंत्र का प्रोसेस यहाँ पे नहीं है कि राजा, राजा का बेटा फिर राजा बनेगा, फिर उसका बेटा राजा बन गया, ऐसा नहीं है। जनता जो है वो अपना मुखिया खुद चुनती है, अपना मुखिया का, अपने लीडर का चुनाव यहाँ पर खुद करती है। तो पावर किसके हाथ में? जनता के। जनता चाहे तो अपने वोट देने के अधिकार के द्वारा किसी भी सत्ता को पलट सकती है, किसी को भी जो है मुखिया बना सकती है, ठीक है। तो लोकप्रिय प्रभुसत्ता पर आधारित संविधान का मतलब क्या है कि भारतीय संविधान भारतीय जनता द्वारा निर्मित है और इस संविधान द्वारा जो अंतिम शक्ति है वो भारतीय जनता को दे रखी है।
एक शब्द आता है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक जो है गणराज्य। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब क्या होता है? एक तरह से अपने जो भी इंटरनल मैटर हैं, एक्सटर्नल मैटर हैं, किसी भी देश के, कोई भी देश जब ऐसा है जो अपने आंतरिक मामलों में, बाहरी मामलों में निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, ठीक है, वो किसी भी दूसरे देश पर या किसी दूसरे देश की दया भाव पर जो है वो डिपेंड नहीं है, तो उसको बोलेंगे हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। ठीक है, तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न भारत को कहा गया है भारत की प्रस्तावना में। तो ये जो चीज है ये क्या दर्शाती है कि भारत जो है अपने इंटरनल मैटर्स में, एक्सटर्नल मैटर्स में किसी भी विरोधी सत्ता पर डिपेंड नहीं है, किसी दूसरे देश पर डिपेंड नहीं है। और लोकतंत्रात्मक राज्य का अर्थ क्या है कि भारत में राजसत्ता जो है वो जनता में निहित है, क्योंकि भारत जो है अपने जो मुखिया का चुनाव जो है भारत में होता है वो जनता के द्वारा होता है। ठीक है, जनता को अपना कोई भी जो रिप्रेजेंटेटिव होता है, प्रतिनिधि होता है, उसको निर्वाचित करने का स्वतंत्र अधिकार है। भारत का संविधान भारतीय लोगों को अपना मुखिया चुनने का अधिकार देता है। और भारत एक गणराज्य है क्योंकि भारत राज्य का सर्वोच्च अधिकारी भारतीय जनता द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित राष्ट्रपति है। ठीक है, एक और विशेषता है भारतीय संविधान की कि भारतीय भारत जो है वो कैसा है, धर्मनिरपेक्ष है, पंथ निरपेक्ष है। ठीक है, धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष का अर्थ क्या होता है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, यानी भारत किसी विशेष धर्म को प्रमोट नहीं करता है। भारत में एक तरह से वो वाली भावना है कि सभी धर्म समान है, सभी लोग समान है। राज्य किसी भी एक धर्म को प्रमोट नहीं कर सकता या राज्य इस तरीके से कोई भी घोषणा नहीं कर सकता कि हम इस पार्टिकुलर धर्म को यहाँ से प्रमोट कर रहे हैं। ठीक है, तो भारत में सभी प्रकार के लोगों को, सभी धर्मों के लोगों को, सभी वर्गों के लोगों को समानता के साथ जीने का अधिकार है। राज्य का अपना कोई विशेष धर्म नहीं है और यही है पंथ निरपेक्षता। भारतीय संविधान की विशेषताओं में संसदीय प्रभुसत्ता और न्यायिक सर्वोच्चता में समन्वय, ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इसका मतलब क्या है कि संसदीय प्रभुसत्ता और न्यायिक सर्वोच्चता, कहीं-कहीं पर आपने देखा होगा संसद को बहुत ज़्यादा पावर्स दे रखी हैं। इसके साथ-साथ ये भी ध्यान रखा गया है कि संसद पावर में आकर के कोई भी ऐसा काम नहीं कर दे या कोई भी ऐसा विधि, ऐसा कोई कानून ना बनाए जो कि जनता के हित में ना हो, तो इसके लिए न्यायालय को सर्वोच्चता दी गई है। भारत में संसदात्मक व्यवस्था को अपना करके संसद की सर्वोच्चता को स्वीकार किया गया है, लेकिन इसके साथ ही संघात्मक व्यवस्था के आदर्श के अनुरूप न्यायालय को संविधान की व्याख्या करने और उन विधियों और आदेशों को अवैध घोषित करने का अधिकार दिया गया है जो संविधान के विरुद्ध हो। यानी संसद अगर कोई भी ऐसी विधि बनाती है, ऐसी कोई भी कानून बनाती है जो कहीं ना कहीं संविधान के मूल जो आदर्श हैं उनको हनन कर रहा हो, भारतीय लोगों के जो अधिकार हैं उनको कहीं ना कहीं क्वैश कर रहा हो, तो क्या कर सकता है न्यायालय इस बात पर संज्ञान लेकर के उन सभी विधियों को, उन सभी कानूनों को शून्य घोषित कर सकता है, अवैध घोषित कर सकता है। तो एक तरफ तो संसद की प्रभुसत्ता है और दूसरी तरफ न्यायिक सर्वोच्चता है, दोनों में एक बैलेंस बनाने का प्रयास हमारे constitution में किया गया है।
एक और विशेषता है हमारे संविधान की न्यायिक पुनरावलोकन, जिसको हम जुडिशियल रिव्यू के नाम से जानते हैं। न्यायालय का ये अधिकार जो है ये क्या बताता है कि न्यायालय के इस अधिकार के साथ साथ हमारी जो पार्लियामेंट है, संसद है, उसको यह अधिकार भी है कि वो न्यायालय की शक्तियों को आवश्यकता अनुसार सीमित कर सकता है। दूसरी तरफ जो है, एक तर, दूसरी तरफ ये चीज, ये चीज भी बताई जाती है कि जो भारत का संविधान है वो ब्रिटेन के समान संसदीय प्रभुसत्ता को स्वीकार करता है और ना ही अमेरिका की भांति न्यायपालिका की सर्वोच्चता को। किसी जगह पर जो है संसद की सर्वोच्चता है वो दिखाई देती है, किसी जगह पर न्यायालय जो है वो पावरफुल दिखाई देता है। ठीक है, यानी न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब यही है कि अगर संसद कोई भी विधि बना देती है, कोई भी कानून बना देती है और वो कहीं ना कहीं ऐसा है जो भारतीय संविधान के आदर्शों के अनुरूप नहीं है, भारतीय लोगों के आदर्शों के अनुरूप नहीं है, ठीक है, कहीं ना कहीं भारतीय संविधान मतलब कोई भी विधि या कानून जो है वो ऐसा है कि भारतीय लोगों के मूल अधिकारों का हनन कर रहा है, ठीक है, ये चीज़ दिखाई देती है, तो क्या करेगा न्यायालय, इस पर संज्ञान लेगा और ऐसी विधियों को शून्य करने का प्रयास करेगा या उसे उसमें परिवर्तन करने का प्रयास करेगा। ठीक है, कोई भी विधि या कानून है उसको एक तरह से रिव्यू करना, उसकी जांच परख करना कि वास्तव में वह संविधान के आदर्शों के अनुरूप है कि नहीं। ठीक है, तो जिस न्यायालय को जो शक्ति दी गई है, जो पावर दी गई है, ये वाली, इसी को हम कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन। इसके बाद में आपको पता है भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान माना जाता है और विश्व का सबसे बड़ा संविधान होने का एक प्रमुख कारण ये भी है क्योंकि इसमें केंद्र और राज्य की जो एडमिनिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो अलग-अलग तरीके से बताया गया है। इसके साथ-साथ भारतीय संविधान में विश्व के बहुत सारे देशों से अलग-अलग प्रकार के उपबंध ग्रहण किए गए हैं और प्रश्न यहीं से पूछा भी जाता है कि कौन सा उपबंध किस देश के संविधान से भारतीय संविधान में ग्रहण किया गया है, उन सारी चीजों को देखते हैं। तो एक तरफ आपको देश दिखाई दे रहे हैं, एक तरफ उन देशों के संविधानों से ग्रहण किए गए उपबंध दिखाई दे रहे हैं, प्रावधान दिखाई दे रहे हैं, इनको आप देख लीजिए। तो ब्रिटेन के संविधान से हमारे देश के संविधान में कौन-कौन सी प्रमुख चीजें ली गई हैं उनको देखते हैं। संसद की शासन प्रणाली ये ब्रिटेन से ली गई है। विधि का शासन या कानून का शासन या कानून की सर्वोच्चता ये भी ब्रिटेन से ली गई है। एकल नागरिकता का हमारे यहाँ प्रावधान है। एकल नागरिकता कहाँ से ली गई है भारतीय संविधान में? ब्रिटेन के संविधान से। अमेरिका के संविधान में दोहरी नागरिकता का प्रावधान है, ये आप याद रखेंगे। ठीक है, ब्रिटेन के संविधान में एकल नागरिकता है और ब्रिटेन के जैसी ही एकल नागरिकता का प्रावधान हमारे देश के संविधान में लिया गया है। अमेरिका में दोहरी नागरिकता का प्रावधान किया जाता है। मंत्रिमंडल की जो प्रणाली है वो भी ब्रिटेन से ली गई है। संवैधानिक रूप से राष्ट्रपति की जो कंडीशन है, स्थिति है, हमारे शासन व्यवस्था में राष्ट्रपति की जो सिचुएशन है वो ब्रिटेन से ली गई है। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर सबसे ज़्यादा पावर जो हमारी शासन व्यवस्था में जो दी गई है वो प्रधानमंत्री को दी गई है। ठीक उसी तरीके से आप देखेंगे ब्रिटेन में, तो ब्रिटेन में जो राष्ट्र, ब्रिटेन के जो राजा की स्थिति है वो सेम स्थिति आप मान सकते हैं भारतीय राष्ट्रपति की। यानी भारतीय राष्ट्रपति को क्या कहा जाता है? संवैधानिक प्रमुख कहा जाता है, देश के जितने भी काम होते हैं, देश के जितने भी मामले होते हैं, वो राष्ट्रपति के नाम से ही किए जाते हैं। लेकिन वास्तविक जो पावर होती है, एक्चुअल जो शक्तियाँ दी गई हैं वो प्रधानमंत्री को दी गई हैं, राष्ट्रपति को नाम मात्र का प्रमुख माना जाता है। यही सेम स्थिति ब्रिटेन में ब्रिटेन के राजा की होती है, वास्तविक शक्तियाँ वहाँ भी प्रधानमंत्री को दे रखी होती हैं। तो संवैधानिक रूप से जो राष्ट्रपति की कंडीशन है वो ब्रिटेन से ही ली गई है। चुनाव में सर्वाधिक वोटों के आधार पर जीत का जो प्रावधान होता है ये भी ब्रिटेन से ग्रहण किया गया है। अब अमेरिका के संविधान से देखते हैं, हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो अमेरिका के संविधान से लिए गए। संविधान सर्वोच्च होगा, संविधान की सर्वोच्चता का जो गुण है ये भी अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अभी हम बात कर रहे थे न्यायिक पुनर्विलोकन की, जुडिशियल रिव्यू की, ये भी जो है अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है। भारत का राष्ट्रपति जो होता है उसका निर्वाचन होगा, जनता के द्वारा तो नहीं होता, जनता के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से होता, लेकिन निर्वाचन होता है, नियुक्त नहीं किया जाता राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति क्या होता है? निर्वाचन होता है। इसके अलावा राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया भी यूएसए से ली गई है और उपराष्ट्रपति का पद यूएसए से लिया गया है। कनाडा से संघीय प्रणाली ले रखी है। केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों का जो बंटवारा होता है, वितरण होता है, वो भी कनाडा से लिया गया है। राज्यपाल की नियुक्ति ये भी कनाडा से ली गई है। और जो अवशिष्ट शक्तियां हैं, मुख्य पावर्स हैं, वो केंद्र के पास रहेंगी, ठीक है, ये भी प्रावधान कनाडा से लिया गया है। नीति निदेशक तत्व तो हमारे जो डीपीएसपी हैं, directive principle of state policy, ये आपका आयरलैंड से लिया गया है। राज्यसभा में जो कुछ सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, उनके मनोनयन का जो प्रोसेस है, ये भी आयरलैंड से लिया गया है। राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया भी आयरलैंड से ली गई है, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया और राज्यसभा के सदस्यों की निर्वाचन प्रक्रिया, ये दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। फ्रांस से लिया गया है आपका स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे का सिद्धांत। ऑस्ट्रेलिया से ली गई है समवर्ती सूची और संसद के दोनों सदनों की जो जॉइंट मीटिंग होती है, संयुक्त बैठक होती है, ये भी जो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई। जर्मनी के संविधान को वाइमर संविधान कहते हैं और जर्मनी के संविधान से लिए गए हैं इमरजेंसी के जो प्रोविजन है, आपातकाल में जो मूल अधिकारों का निलंबन किया जाता है, कुछ हमारे जो मूल अधिकार हैं जब इमरजेंसी की सिचुएशन आती है तो उनको निलंबित कर दिया जाता है, ये प्रक्रिया जर्मनी की है। जापान से ली गई है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। रूस, जिसको पहले सोवियत संघ के नाम से जाना जाता है, तो वहां से लिए गए थे आपके फंडामेंटल ड्यूटीज और प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के आदर्श, ये सारे रूस से लिए गए हैं, ठीक है। तो ये हो गया आज का सेशन। यहाँ से जो प्रमुख प्रमुख चीज़ें ही वो मैंने आपको यहाँ से बता दी, इतनी चीज़ें आप कर लेंगे भारतीय संविधान की विशेषताओं से। यहाँ से एक प्रश्न आपका पक्का है और वो एक प्रश्न कहाँ से आता है, जो प्रोविज़न लिए गए हैं अन्य देशों के संविधानों से भारतीय संविधान में, वहाँ से जो है वो प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो बहुत छोटी सी क्लास थी, इसको आप समझ लीजिएगा, एक बार देख लीजिएगा, जल्दी से स्पीड में करके देख लीजिएगा, टाइम भी आपका कम लगेगा, चैप्टर भी आपका जो है वो यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिर अगली वीडियो जो है आज ही मिलने वाली है, लगभग दो वीडियो इसके बाद में और मैं बनाऊंगा, यानी आज तीन क्लासेस इस क्लास को मिला करके मैं आपको दूंगा।
आठ दिन का टारगेट है वो पूरा करना है और पूरा का पूरा constitution आपको प्रोवाइड कराना है ताकि आपका जो है समय काफ़ी बच जाए और आपको टाइम रहे थोड़ा सा रिवाइजन रिवीजन करने के लिए, ठीक है। तो इसी तरीके से बने रहना है आपके साथ और अपना सपोर्ट जो है वो बनाए रखना है और अपनी जो फीडबैक या जो भी आपकी कह सकते हैं क्वेरी हो अगर किसी भी चीज़ के बारे में, वो भी आप बताएं, अपना रिस्पॉन्स ज़रूर दें, रिव्यू ज़रूर दें, फीडबैक ज़रूर दें। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं बार बार आपसे कहता हूँ, आप क्लास को देखने के बाद में केवल जैसा भी आपको लगता है, आपको लगता है कोई पॉजिटिव वे में अगर आप जो है अपनी फीडबैक देना चाहते हैं वो भी दें, नेगेटिव फीडबैक है वो भी दें, दोनों ही स्वीकृत हैं और दोनों ही जो है ज़रूरी भी हैं, ठीक है। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।